सो नमस्कार दोस्तों, मैं विजय शंकर चौहान स्वागत करता हूं आप सभी का इस gyan गंगा यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज की इस वीडियो में ट्रेन संख्या बाईस नौ सौ इक्कीस के बारे में आपको कंप्लीट जानकारी देंगे, जैसे कि ट्रेन की चलने की टाइमिंग क्या है, ट्रेन कौन से स्टॉप पे कितना समय के लिए ठहराव लेती है और किस क्लास में आप टिकट लेते हैं तो कितना किराया लगने वाला है, बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप जानकारी दूंगा। अगर आप किसी और ट्रेन के बारे में जानना चाहते हैं तो कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर बोलिएगा। दोस्तों बाईस नौ सौ इक्कीस ट्रेन की हम बात करें तो ये ट्रेन Bandra Terminus से Gorakhpur के लिए चलाई जाती है, जो कि सप्ताह में केवल एक दिन चलती है और ये ट्रेन मेल एक्सप्रेस के तौर पे चलाई जाती है। ट्रेन का पूरा नाम antyodaya express ट्रेन है और ये ट्रेन सप्ताह में एक दिन चलाई जाती है Bandra Terminus से Gorakhpur के लिए, जो कि रविवार को। दोस्तों ये ट्रेन यात्रा के दौरान दो हज़ार पच्चीस किलोमीटर की दूरी चौंतीस घंटा पैंतीस मिनट में तय करती है और टोटल ये ट्रेन उन्नीस स्टेशनों पर ठहराव लेती है, जिसमें Gorakhpur और Bandra Terminus इंक्लूड है। ये ट्रेन सबसे लंबे समय तक का ठहराव Gonda जंक्शन में लेती है। इस ट्रेन में अगर हम कोटा और क्लासेस की बात करें तो इस ट्रेन में सभी तरह के कोटा उपलब्ध हैं। आप जनरल, सीनियर सिटीजन, लेडीज़ और तत्काल के तहत इस ट्रेन में टिकट ले सकते हैं। अगर हम क्लासेस की बात करें तो इस ट्रेन में केवल टू सीटिंग जनरल चालू डिब्बे दिए गए हैं, यानी रिजर्व हैं लेकिन चालू डिब्बे दिए गए हैं। इस ट्रेन का दोस्तों अगर किराए की हम बात करें तो अगर आप Bandra Terminus से Gorakhpur तक का टिकट लेते हैं तो आपको पड़ने वाला है पाँच सौ पचपन रुपये। अब चलिए दोस्तों देखते हैं हम इस ट्रेन के स्टॉप की डिटेल्स को।
ट्रेन दोस्तों जब बांद्रा से रवाना होती है तो इसका अगला स्टेशन आता है Borivali और पाँच बज के तीस मिनट पे ये ट्रेन यहाँ पे पहुँचती है। तीन मिनट ठहराव लेने के बाद अपने सफ़र के लिए निकल जाती है। तीन नंबर इस ट्रेन का स्टॉप आता है वापी और वापी में ट्रेन की टाइमिंग होती है सुबह सात बज के बारह मिनट। यहाँ पे भी ये ट्रेन दो मिनट के लिए ठहराव लेने के बाद अपने सफ़र के लिए रवाना होती है। तीन नंबर इस ट्रेन का स्टॉप आता है Surat और Surat में गाड़ी की टाइमिंग हो जाती है आठ बज के बत्तीस मिनट। यहाँ पे ये गाड़ी पाँच मिनट ठहराव लेती है और Surat तक दो सौ बावन किलोमीटर की दूरी ये ट्रेन तय करती है। Surat से जब ये ट्रेन रवाना होती है तो इसका अगला स्टॉप आता है Vadodara जंक्शन और ट्रेन यहाँ पे दस बज के इक्कीस मिनट पे पहुँचती है। दस मिनट ठहराव लेने के बाद अपने सफ़र के लिए निकल जाती है। इसके बाद दोस्तों ये ट्रेन पहुंचती है रतलाम एमपी मध्य प्रदेश में और ट्रेन की टाइमिंग होती है दिन में दो बज के तीस मिनट। यहाँ दस मिनट ठहराव लेने के बाद फिर अपने सफ़र के लिए रवाना होती है। अगला इस ट्रेन का स्टॉप आता है कोटा और Kota Junction में ट्रेन की टाइमिंग हो जाती है शाम को छः बज के दस मिनट। यहाँ पे ये ट्रेन दस मिनट ठहराव लेती है और यहाँ तक नौ सौ नौ किलोमीटर की दूरी ये ट्रेन तय की रहती है, पहुँचती रहती है।
पहुंचती है ट्रेन अपने अगले स्टॉप पे Bharatpur जंक्शन और यहाँ पे ये गाड़ी इक्कीस बज के पैंतालीस मिनट रात को नौ बज के पैंतालीस मिनट पे पहुंचती है। पाँच मिनट यहाँ पे ठहराव लेती है और यहाँ के बाद इस ट्रेन का अगला स्टॉप आता है Achhnera जंक्शन। Achhnera जंक्शन में ट्रेन की टाइमिंग हो जाती है रात को दस बज के चालीस मिनट और यहाँ पे ये ट्रेन दस मिनट ठहराव लेती है। बारह सौ सत्ताईस किलोमीटर की दूरी यहाँ तक ये ट्रेन तय की रहती है। तो दोस्तों जब Achhnera से अगला स्टॉप जब इस ट्रेन का आता है Mathura जंक्शन, तो यहाँ पे इस ट्रेन को दूसरा दिन लगता है क्योंकि ट्रेन पहुँचती है रात को बारह बज के पाँच मिनट पे के पाँच मिनट पे। ट्रेन पाँच मिनट ठहराव लेती है और बारह सौ इकसठ किलोमीटर की दूरी यहाँ तक तय करती है। इस ट्रेन को दूसरा दिन यहाँ पे स्टार्ट होता है और फिर यहाँ से ट्रेन अपने सफ़र के लिए रवाना हो जाती है। अगला स्टेशन आता है कासगंज, जो कि इस ट्रेन का गया और एक बज के पचपन मिनट पे ये ट्रेन आपको कासगंज पहुंचाती है। दस मिनट ठहराव लेने के बाद फिर अपने सफ़र के लिए यहाँ से ये ट्रेन रवाना हो जाती है। दोस्तों ये ट्रेन पहुंचती है फर्रुखाबाद उत्तर प्रदेश में और यहाँ पे ट्रेन की टाइमिंग हो जाती है तीन बज के पच्चीस मिनट, रात को तीन बज के पच्चीस मिनट। ट्रेन यहाँ पे पाँच मिनट ठहराव लेने के बाद फिर अपने सफ़र के लिए रवाना हो जाती है। तेरह नंबर इस ट्रेन का स्टॉप आता है Kanpur Central और ट्रेन सुबह सात बज के पाँच मिनट पे Kanpur Central में पहुंचती है। यहाँ पे भी ये ट्रेन दस मिनट ठहराव लेती है। सोलह सौ तेरह किलोमीटर की दूरी वाया Surat होते हुए ये ट्रेन Kanpur Central तक तय करती है। Kanpur Central के बाद इस ट्रेन का अगला स्टॉप आ जाता है जो कि Lucknow Junction और लखनऊ में ट्रेन की टाइमिंग हो जाती है सुबह नौ बज के दस मिनट। ट्रेन लखनऊ तक सोलह सौ सत्तासी किलोमीटर की दूरी तय की रहती है और यहाँ पे दस मिनट के लिए ठहराव लेती है Lucknow Junction में। इसके बाद इसके बाद इस ट्रेन का स्टॉप आता है Gonda और Gonda में ट्रेन की टाइमिंग हो जाती है दिन में ग्यारह बज के पंद्रह मिनट। ट्रेन यहाँ पे बीस मिनट ठहराव लेती है Gonda जंक्शन में और फिर यहाँ से अपने सफ़र के लिए रवाना होती है। तो दोस्तों ये ट्रेन Gonda जंक्शन में सबसे लंबे समय तक का ठहराव लेती है जो कि 20 मिनट के बाद इस ट्रेन का अगला स्टॉप आता है 16 नंबर जो कि होता है बलरामपुर और गाड़ी की टाइमिंग होती है दिन में बारह बज के इक्कीस मिनट। यहाँ पे ये गाड़ी केवल दो मिनट ठहराव लेने के बाद अपने सफ़र के लिए निकल जाती है। सत्रह नंबर इस ट्रेन का स्टॉप आ जाता है दोस्तों सिद्धार्थनगर और सिद्धार्थनगर में ट्रेन की टाइमिंग हो जाती है दिन में एक बज के बयालीस मिनट। यहाँ पे ये ट्रेन दो मिनट ठहराव लेती है और फिर अपने सफ़र के लिए निकलती है। तो दोस्तों ये ट्रेन में लोग Gonda से ही उतरना स्टार्ट कर देते हैं और ज़्यादातर ये ट्रेन सिद्धार्थनगर आते आते खाली हो जाती है। पहुंचती है ये ट्रेन आनंद नगर और यहाँ पे इस ट्रेन का दिन में दो बज के पंद्रह मिनट पे स्टॉप होता है। ट्रेन यहाँ पे दो मिनट ठहराव लेती है और इसके बाद इसके बाद दोस्तों इस ट्रेन का उन्नीस नंबर स्टॉप आ जाता है Gorakhpur जंक्शन। ट्रेन दिन में तीन बज के पैंतालीस मिनट पे पहुंच जाती है और ये ट्रेन दो हज़ार पच्चीस किलोमीटर की दूरी चौंतीस घंटा पैंतीस मिनट में तय करती है। सो दोस्तों, जिस तरह से हमने आपको यहाँ पे ट्रेन संख्या बाईस नौ सौ इक्कीस के बारे में कंप्लीट जानकारी दिया है, अगर आप किसी और ट्रेन के बारे में जानना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बोलिएगा। फिर मिलते हैं एक ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।